नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. आखिरकार अभी जो टेलीविज़न और अखबार जो है वो उन्माद में आपको धकेल रहा है और आखिरकार हमारे प्रधानमंत्री ने क्रेडिट लूट ही लिया है। और मैं कुछ खबरों की हेडलाइंस बता रहा हूँ, उनका अभी चूरू में रैली चल रहा है और वो कैसे हेडलाइन कैसे लग रही है। पीएम MODI का बड़ा बयान, कहा देश सुरक्षित हाथों में। राजस्थान के चूरू में पीएम MODI का ऐलान, मैं सौगंध खाता हूँ देश को नहीं मिटने दूंगा। और उसके बाद उससे ज़्यादा जो है अजय जो फिल्म इंडस्ट्री है वो कैसे उनको क्रेडिट दे रहा है। तो मीडिया ने अपना खेल शुरू कर दिया, लेकिन शुक्रिया फिर से एक बार SOCIAL MEDIA जो लगातार बातें कर रहा है। जिस तरह से भक्त यहाँ लिख रहे हैं, पाकिस्तान में ठीक वैसे ही चल रहा है। VAYUSENA के हमले के बाद पहली रैली में बोली, बोले MODI, सौगंध मुझे मिट, मुझे सौगंध मुझे है मिट्टी की, देश नहीं मिटने दूंगा। बहुत अच्छी बात है, लेकिन पहले दो बड़ी बातें बात कर लेना चाहता हूं इनकी तारीफ में, ताकि इन्हें लोग देशद्रोही वाला सर्टिफिकेट तुरंत देते हैं। कुछ लोग अच्छा कह रहे हैं कि ये तो अच्छा हुआ मिराज गया, अगर गिरिराज जाते तो पाकिस्तान खत्म हो जाता, गिरिराज जी को भेजना चाहिए था। कुछ लोग कह रहे हैं पाकिस्तान शुक्र है ये तो मिराज गया, नेता जाते तो बयान से खत्म हो जाते हैं। किस तरह के उन्माद में धकेला जा रहा है। और मान ये बहुत ही गंभीर मसला है। दो पोस्ट शेयर करूंगा और कि किस तरह से इस चीज़ों को लेना चाहिए, और खासकर S C, S T, O B C और माइनॉरिटी के लोगों को आपको अपने मुद्दे पर बने रहना है। इस तरह का, इस तरह का ड्रामा अटल बिहारी वाजपेयी कर चुके हैं और वो करगिल के बहाने उन्होंने युद्ध लगभग छेड़ दिया था और उसके बाद उसमें हमारे जवान मारे गए, शहीद मारे गए, देश की अर्थव्यवस्था खराब होती है और उसमें अभी भी आतंक नहीं रुका। उसके बाद अ, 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 पोखरण का टेस्ट हुआ और इंदिरा गांधी ये सब कर चुकी हैं, देश में इमरजेंसी तक लगा दी गई थी। तो जो लोग खुश हो रहे हैं उनको ये सब समझना पड़ेगा कि जॉर्ज बुश भी किस तरह से उन्माद में गए थे और वहाँ की मीडिया ने कैसे डुबाया था। उसके बाद इंदिरा गांधी ने कैसे इमरजेंसी लगाया था, इकहत्तर का जो वार था, उसके बाद किस तरह से वो देश को इमरजेंसी में उन्होंने झोंक दिया था। तो S C, S T, O B C, minority के लोगों को हमेशा अपने मुद्दों पर बना रहना चाहिए। लेकिन इस युद्ध वाले मामले में पाकिस्तान में वैसे ही भक्त लिख रहे हैं जैसे इधर लिख रहे हैं, और टेलीविजन जो है वो सैनिक का सब, आतंकियों का सब भी गिनाया, कोई 300 गिन रहा है, कोई 350 गिन रहा है। अब मौलाना मसूद अजहर नहीं मरा है, ये भी पता चल चुका है सूत्रों से। पाकिस्तान का क्या, क्या हम एक युद्ध की तरफ बढ़ रहे हैं, इसको लेकर बहुत ही गंभीर टिप्पणी की है। वो दोनों टिप्पणियां मैं आपको पढ़ के बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं बताना चाहता हूं उन लोगों को, वो लोग कहाँ गए जो बगुला मुखी यज्ञ कर रहे थे।
आखिर हमें मिराज की क्यों जरूरत पड़ी है? रफेल, एक रफेल की रिपोर्टिंग भी आपको National Dastak पर देखने को मिलेगी। तो जो मिराज की जो बगुलामुखी यज्ञ करने वाले उस पर जो करोड़ रुपए खर्च कर रहे थे वो क्या हुआ, उनको पकड़ा जाना चाहिए। ये सुबह सुबह जो पंडित जी लोग बैठते हैं टेलीविज़न पर, ये क्यों नहीं बताते हैं कि कब हमला होने वाला है? और दो बड़े इंपॉर्टेंट बात है, किस तरह से देश को उन्माद में धकेला जा रहा है। कृपया ध्यान रखिए, शहादत भी सेना ने दी थी, बदला भी सेना ही ले रही है। किसी भी घटिया राजनीतिक पार्टी को इसका श्रेय न दे। जय हिंद। इस देश में ऐसा ही प्रधानमंत्री चाहिए, बिल्कुल छप्पन इंच। राफेल आदि के सवालों से ये जितेंद्र नारायण सिंह ने एक पोस्ट लिखा उन्होंने, और इसको मुझे लगता है कि देश को समझना चाहिए। हम इस देश में ऐसा ही प्रधानमंत्री चाहिए, बिल्कुल छप्पन इंच। राफेल आदि के सवालों से घिरा हो तो एक इंटेलिजेंस फेल्योर को ही जाने दे और देश को चालीस शहीद दे दे गर्व करने के लिए। ठीक ऐसा ही प्रधानमंत्री जब भगोड़ों की जमात में एक प्रिय चंदा कोचर भी शामिल हो जाए, लोगों को रोजगार की चिंता सताने लगे तो एक आध हजार किलो बम सीमा पार फिकवा आए। हमें ऐसा ही प्रधानमंत्री चाहिए, क्या दिक्कत यदि चुनाव टल जाए और प्रधानमंत्री बिना चुनाव के भी बने रहे। आखिर चुनाव के बाद तो इन्हें ही बनना है। अभी तो अपना खून जोश से उबल रहा है, वंदे मातरम, चिंता मत करो, अरुणाचल भी ठीक हो जाएगा और असम भी। कोई न बोलो दोस्तों, चीफ is thief, चौकीदार ही चोर है। संदीप चंदन जो हैं उन्होंने लिखा है। तो अपनी बात को लोग गंभीरता से अभी कहने से चूक नहीं रहे हैं। अंजनी विशु ने लिखा है जो आपको उस, उस पार बमबारी इस पार अंधराष्ट्र का विस्फोट। आ, वो दूसरी एक और शीतल पी सिंह ने जो लिखा है वो आपको जानना चाहिए। पाकिस्तान के सोशल मीडिया योद्धा वही सब करें जो हमारे वाले करते हैं, उनके हिसाब से कुछ नहीं हुआ है। आ, सोशल मीडिया और कैसे इसको वोट में, और एक गंभीर और बता रहा हूं आपको, जॉर्ज बुश को या जगदीश्वर चतुर्वेदी ने लिखा है, जॉर्ज बुश को याद करो, सद्दाम हुसैन के खिलाफ पैदा किया युद्धोन्माद अमेरिका और इराक को किस नरक में ले गया। हजारों अमेरिकी सैनिक बीमार हैं, उनके अंग भंग हो चुके हैं, अरबों की संपत्ति तबाह हो चुकी है, इराक तबाह है, वहीं दूसरी ओर अमेरिका गहरे आर्थिक संकट में फंस गया है। अमेरिकी मीडिया ने सैन्य नियोजित कवरेज देकर सारी दुनिया से झूठ बोला, जिसके बाद में विकीलीक्स ने खुलासा किया। अंत में सब अमेरिकी कहने लगे युद्ध नहीं शांति चाहिए, और लगातार युद्ध के पक्षधर रिपब्लिकन दो बार राष्ट्रपति चुनाव हारे। पाक से युद्ध जीतकर सन उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी देश को संकट से नहीं बचा पाई और बाद में इमरजेंसी तक गई और अंत में उन्नीस सौ सतहत्तर की पराजय की शिकार हुई। इंदिरा गांधी चुनाव हार गई थी। ठीक यही सब पीएम MODI के साथ दो हज़ार उन्नीस में होने जा रहा है। युद्ध का मार्ग लोकतंत्र विरोधी है, लोकतंत्र को हर हालत में शांति चाहिए।
पत्रकारिता का तो छोड़ ही दीजिए। तो ये कुछ पोस्ट था और किस तरह से युद्ध के उन्माद में आपको फंसाया जा रहा है और S C S T O B C minority का जो मुद्दा है, आपको क्या युद्ध अगर सेना लड़ेगी तो हम लोग सेना के साथ हैं, देश के साथ हैं, लेकिन हमारे जो अधिकार हैं उस पर आपको बने रहना चाहिए। और बार बार मैं कह रहा हूँ, धर्म और युद्ध ये दो ऐसे मुद्दे हैं जिस पर एक फेलियर जो नेता होता है उसको आपको फंसाता है। हमारे नेता से ज़्यादा फेलियर पाकिस्तान का नेता है, वो भी कुछ इस तरह से करेगा, रिएक्ट तो करेगा वो, क्योंकि वो बैठेगा नहीं। लेकिन अगर इमरान खान बैठ जाते हैं तो ये बहुत बड़ी सद्बुद्धि होगी और उनको कायदे से आतंकवाद को ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि एशिया पैसिफिक पैसिफिक में इसके लिए बुरा है। अगर अगर इमरान खान आतंकवाद को ख़त्म करते हैं तो दुनिया और बेहतर होगी, पाकिस्तान और बेहतर होगा, वहाँ के लोग और बेहतर होंगे। और जहाँ तक सवाल हमारे अपने प्रधानमंत्री से है तो हम जानते हैं कि ये हमारे लिए बेहतर नहीं है, बहुजन समाज के लिए तो ज़रूर बेहतर नहीं है। S C S T O B C minority का हक छीना जा रहा है, रोज़ लोग अपने ही देश में इंटरनली मारे जा रहे हैं गाय के नाम पर, गौमूत्र के नाम पर। तो पाकिस्तानियों से हमारी कोई दुश्मनी नहीं है, हमारी दुश्मनी हमें लगता है कि सिर्फ आतंकवादियों से है, उस पर कार्रवाई हो। इमरान खान को सपोर्ट करना चाहिए भारत सरकार के इस फैसले का और खासकर सेना के इस फैसले का। और अगर वो भी जिस तरह के उन्मादी इस तरफ हैं, उस तरह के उस तरफ भी उन्मादी हैं, कट्टर उन्मादी हैं और उसकी चपेट में आते हैं और भारत एक युद्ध की तरफ जाता है तो सबसे ज़्यादा नुकसान भारत को उठाना पड़ेगा, क्योंकि कमज़ोर राष्ट्र से लड़ना ज़्यादा खतरनाक होता है। ठीक उसी तरह से केनी तो देखिए अमेरिका के ठीक बगल में क्यूबा एक देश है जिसके फिदल कास्त्रो जीवन भर राष्ट्रपति रहे। उन्होंने कई पनडुब्बियां मार गिराई, लेकिन कभी अमेरिका ने हमला नहीं किया क्योंकि दोनों की बम जो है वो एक दूसरे के रिच में थे। पाकिस्तान अमेरिका कभी उस देश से नहीं लड़ता है जिस बम और मिसाइल की रीच आपके दे, उसके देश तक हो। वो इराक पर हमला करता है, अफगानिस्तान पर हमला करता है, ताइवान पर हमला करता है, एशिया पैसिफिक में आके, और इन लोगों के पास नहीं था। देखिए कि अभी किम जोंग उन जो नॉर्थ कोरिया के जो तानाशाह है, उसके पास ऐसी संभावना है कि कुछ मिसाइलें हैं जो जो अमेरिका तक पहुंच सकता है। तो डोनाल्ड ट्रंप जैसा उपद्रवी स्वभाव, उग्र स्वभाव का राष्ट्रपति जो है वो उससे बात कर रहा है, मीटिंग कर रहा है, मिलता है। तो आप तय मानिए कि ये सब क्या चल रहा है, इसको देखना पड़ेगा और ये, ये पाकिस्तान के क्या रिएक्शन है इस पर नज़र रखना पड़ेगा। और क्या क्या जिस तरह से सेना ने ये करतब दिखाया है ये काबिल तारीफ है। आतंकवाद का खात्मा होना चाहिए। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जो न, खेल से भी जुड़े रहे हैं, इमरान खान समझदार व्यक्ति माने जाते हैं, उनको ज़रूर इस पर रिस्पॉन्ड करना चाहिए और उनको चाहिए कि वो आगे आएँ और कहें कि भारत के साथ हैं हम आतंकवाद करने में, भारतीय जवान के साथ हैं। लेकिन जिस तरह से यहाँ टीवी और अखबार जिस तरह से पाकिस्तान करे बाप बाप, पाकिस्तान को मार गिराए, जिस तरह से एक उन्माद फैलाया जा रहा है ताकि 2019 में लोगों के दिमाग में, बहुजन समाज के दिमाग में वोट भरा जाए, वो बहुत खतरनाक है। लेकिन उस पर भी सोशल मीडिया पर बहुजन समाज के जो लोग हैं वो लिख रहे हैं, वो जरूर मैं आपको बताना चाहूँगा।
मिराज MODI जी खुद उड़ा रहे थे, लेकिन कांग्रेसी सारा क्रेडिट VAYUSENA को ही देंगे। आए हल के मिराज 2000 द्वारा हमला जिसे हमने अयोग्य घोषित कर दिया था। पाकिस्तान में आतंकी ठिकाने पर VAYUSENA ने हमला किया, सेना को दिल सलाम, इस वीरता का श्रेय सेना को मिलना चाहिए, फेंकू को नहीं। राजेश कुमार। एक सर्जिकल स्ट्राइक हमारे देश के चकचोन्हर न्यूज एंकरों के खिलाफ भी। पाकिस्तान पर यह हमला दिल्ली पर कब्जे के लिए किया गया है ताकि दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों की नौकरियां, जमीनी जमीन लूटी जा सके। एक तरफ पैर, पैर धोने की नौटंकी करा, उधर उसने 5 एयरपोर्ट अडानी को पैरों पर रख दिए हैं। तो लोग जो हैं वो लगातार लिख रहे हैं, समझ रहे हैं, सैनिकों को आज की कोशिश बेकार नहीं जाएगी, MODI इसे कम से कम 1000 करोड़ के चु-, चुनावी विज्ञापन बनाएंगे। पेरियार साहब ने लिखा है, आतंकवाद के खिलाफ सेना का अभियान जिंदाबाद, सामाजिक न्याय का अभियान चले अब। सूरज भाटिया जो है वो लिख रहे हैं। तो लोग अपने मुद्दे पर बने हुए हैं। मैं ज-, अ, 15 लाख नहीं आया तो ये जो ये तमाम मुद्दे हैं, ये आपको गंभीरता से सोचना पड़ेगा। और मैं S C S T O B C minority के लोगों से कहना चाह रहा हूँ कि आप सावधान रहिए, कहीं ये पूरी कॉन्स्पिरेसी हो सकती है। इंदिरा गांधी ऐसा कर चुकी हैं, CONGRESS BJP लगातार ऐसा करता रहता है, करते रहते हैं। पॉलिटिकल टाइमिंग देखिए, टाइमिंग को लेकर सवाल उठ रहे हैं कि क्या ये हमला पहले नहीं हो सकता था, क्या पाकिस्तान से बात हुई है, क्या पाकिस्तान को एक्सपोज नहीं किया जा सकता है कि आ-, आतंकवाद, अगर आपके पास पूरा डेटा है आतंकवाद के पास तो फिर, अ, उनके साथ मिलके स्ट्राइक कीजिए। पाकिस्तान को, अ, इस पर ब-, राजी करना चाहिए। और पाकिस्तान अगर राजी नहीं होता है, जिसकी कम ही संभावना है, क्योंकि जैसे हम यहाँ युद्ध को लेकर उन्मादी हैं, वो लोग और उन्मादी हैं, तो सेना के इस, अ, काम की तारीफ कीजिए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि ये ध्यान रखिए कि ये पॉलिटिकल एजेंडा ना बने, 2019 में चुनाव हो, इस देश में डेमोक्रेसी जिंदा रहे। और युद्ध जो है वो आपको अंधकार में धकेलता है। जब अमेरिका युद्ध से बर्बाद हो सकता है तो हमारी क्या औकात है। लेकिन सबसे बड़ा है सुरक्षा बहुत ज़रूरी है। लेकिन जिस शख्स के हाथ में इस समय देश का नेतृत्व है, इस जो इस देश के प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने जिस तरह से क्रेडिट लेना शुरू कर दिया है, अभी चूरू में चुनाव प्रचार हुआ, उन्होंने क्रेडिट लेना शुरू कर दिया है। इसका मतलब साफ है कि मैं बार-बार कहता हूं कि पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी है, बहुत सीरियस मुद्दा है। आ, एक स-, जगह बैठ के इस पर विचार होना चाहिए, पाकिस्तान के साथ बात होनी चाहिए और इमरान खान को मजबूर किया जाना चाहिए कि आप अपने ही आतंकवादियों पर हमला करें, ना तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद है ना हमारे लिए फ़ायदेमंद है। और मैं एक बात और कह रहा हूँ, जो यहाँ के जो, जो, जो जातिवादी ब्राह्मणवादी लोग हैं, उन जो उन्माद पैदा कर रहे हैं, मैं जानता हूँ कि आपने हमारे हक मार रखे हैं S C S T O B C minority के, और आपको बहाना चाहिए। तो S C S T O B C minority को बहाना में नहीं फंसना चाहिए और डेमोक्रेटिक सिस्टम को बचाए रखना है, लोकतंत्र को जिंदा रखना है। और आतंकवाद, सोचिए कि जो लोग बगुलामुखी यंत्र करते, अगर हमारी सरकार मजबूत है, अगर हम पाकिस्तान में घुस के हमला कर सकते हैं तो क्या हम अपने सी-, सीमा की सुरक्षा नहीं कर सकते हैं? तो ये सब कुछ खर-, बड़े सवाल खड़ा होते हैं जो शक पैदा करता है।
कि हम इतने संपन्न हैं, इतने साधन संपन्न हैं, ताकतवर है, तो हम अपनी सीमा की चौकसी क्यों नहीं करते हैं। और टाइमिंग को लेकर सवाल उठ रहे हैं कि जो क्या ये टाइमिंग इसी तरह का है, क्योंकि जो शख्स इस देश का प्रधानमंत्री है उसके जो पूरी विश्वसनीयता है, क्रेडिबिलिटी है, वो शक के दायरे में है, चाहे वो गोधरा का मामला हो, चाहे वो उनके झूठ बोलने का मामला हो, चाहे आरबीआई का मामला हो, चाहे सीबीआई का मामला हो, चाहे अब टेरर का मामला हो, तो सब में उनकी क्रेडिबिलिटी, विश्वसनीयता जो है वो संदिग्ध है। लेकिन सेना के जवानों को हौसला अफजाई हो रही है, उनका होना भी चाहिए। लेकिन एक बात मान लीजिए, युद्ध कोई विकल्प नहीं है। आ, अब कभी कोई पड़ोसी दो देश अगर युद्ध में लड़ते हैं तो दोनों को बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है। और मैं एक बार फिर कह रहा हूं कि मैं अभी भी नज़र बनाए रखी कि क्या ये लोग कोई तैयारी से हैं, मुकम्मल तैयारी से हैं, और पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा तो उसको किस तरह से जवाब देंगे, क्या कोई मुकम्मल तैयारी है या सिर्फ वाहवाही लूटने के लिए, चुनाव प्रचार में बोलने के लिए कहीं सेना को इस्तेमाल तो नहीं हो रहा है और कहीं एक युद्धोन्माद में तो नहीं देश को झोंका जा रहा है। तो ये सब पर सवाल पूछते रहना चाहिए। नोम चोम्स्की की किताब पढ़िए कि वॉर से किस तरह से दुनिया बर्बाद होती है, देश बर्बाद होता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ, मेरे दुश्मन, मेरे भाई, मेरे हमसाये, इनको समझिए, चाहे वो पाकिस्तान के हो, भारत के हो, दुनिया के किसी देश के हो, अपनी सीमा की सुरक्षा बहुत ज़रूरी है, अपने लोगों की सुरक्षा बहुत ज़रूरी है। और पॉलिटिकल एजेंडा फिर से दिखने लगा है, जिस तरह से मोदी जी ने तीन घंटे के अंदर चुनावी प्रचार में इसको भुजाना भुनाना शुरू कर दिया है। तो सावधान रहने की ज़रूरत है बहुजनों को, और बिल्कुल संयम रखिए और निगरानी रखिए कि कहीं इसी के बहाने इमरजेंसी लगाने की तो साजिश नहीं है, तो नज़र बनाए रखिए। शुक्रिया आप सब लोगों का।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें। National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।